आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश मीडियम में चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागोगी के 30 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आगामी सीटेट के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आप अंग्रेजी मीडियम में सीटेट का कंप्लीट नोट चाहते हैं तो हमसे ज़रूर संपर्क करें। हमारे पास all subject English medium notes available है। Call WhatsApp 7631314948।
अपने टेट सीटेट की तैयारी को एक दिशा दे Teacher Rahmat क्विज के साथ और स्वयं करे अपना मूल्यांकन, वो भी हंसते खेलते। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ में पाएं स्व अध्ययन हेतु संपूर्ण पीडीएफ नोट्स। अभी विजिट करें www.teacherrahmat.com।
वो ये है लर्निंग असेसमेंट इज पर्पसफुल, यानी लर्निंग असेसमेंट जो अधिगम का मूल्यांकन होता है उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है। उसका उद्देश्य तभी पूरा होगा जब it serve as a feedback for the students as well as the teacher, यानी यह एक बेहतर परिणाम दे स्टूडेंट को भी और टीचर को भी। बच्चे क्या ग्रोथ कर रहे हैं, उसके एजुकेशन में क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है, यह स्टूडेंट को भी पता चले और टीचर को भी पता चले। टीचर को यह भी समझ में आए कि उन्होंने क्या पढ़ाया है और उन्हें क्या पढ़ाना चाहिए। लर्निंग असेसमेंट तभी पर्पसफुल होगा। सही जवाब है ऑप्शन 1। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है 62, which one of the following skill should be stressed more for mentally under developed children, यानी ऐसे बच्चे जो मानसिक रूप से विकासशील होते हैं, किसी माहौल में पल रहे होते हैं, उसके स्किल को आप किस तरह डिफाइन कर सकते हैं। उसका स्किल जो होता है एडेप्टेशन स्किल होता है। इसका हिंदी होता है अनुकूलन। जब कोई बच्चा एक इन्वायरमेंट से दूसरे इन्वायरमेंट में जाता है या किसी इन्वायरमेंट में नया होता है तो वह वहाँ के इन्वायरमेंट को एडेप्ट करता है। यह स्किल उसका एडेप्टेशन स्किल कहलाता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है a teacher always helps to the student so that they can relate the knowledge acquired in one subject with another subject, it helps in, यानी बच्चे का अगर किसी एक पार्टिकुलर विषय की शिक्षा दूसरे विषय में हेल्पफुल हो तो इसे क्या कहते हैं, correlate and transfer of knowledge कहते हैं। अगर आप हिंदी व्याकरण पढ़ रहे हैं तो आपके इंग्लिश ग्रामर में वो हेल्पफुल होगा। जातिवाचक संज्ञा को आप कॉमन नाउन व्यक्तिवाचक संज्ञा को आप प्रॉपर नाउन कहेंगे, लेकिन डिफिनीशन दोनों का सेम होगा। इसे ही correlate and transfer of knowledge कहते हैं। अगला सवाल है, in teaching process student performance is dependent variable, independent variable, intervening variable, control variable. यानी टीचिंग प्रोसेस में जो स्टूडेंट का परफॉर्मेंस होता है डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, यानी स्टूडेंट का परफॉर्मेंस किसी ना किसी पे डिपेंड करेगा, उसके टीचर पर, शिक्षण अधिगम सामग्री पर आदि बहुत सारी बातों पर डिपेंड करता है। यानी हम यही कह सकते हैं कि स्टूडेंट का परफॉर्मेंस डिपेंडेंट होता है। अगला सवाल है, a collection of a student's work in an area showing growth, self reflection and achievement is known as. यानी ऐसा कलेक्शन स्टूडेंट के प्रतिभा का जो उसके ग्रोथ को बतलाए, सेल्फ रिफ्लेक्शन को बतलाए, उसकी उपलब्धि को गिनाए, इसे जो है अंग्रेजी में पोर्टफोलियो कहा जाता है। पोर्टफोलियो सच में एक कलेक्शन होता है जो उसके संपूर्ण अचीवमेंट को बतलाता है। अगला सवाल है 66, इसमें दो कॉलम दिया हुआ है, एक तरफ जो है एजुकेशनल कैरेक्टरिस्टिक्स है, दूसरी तरफ मेजरिंग डिवाइस है। क्वेश्चन कहता है कि पेयर को मैच कीजिए, अचीवमेंट को आप किससे मिलाएंगे, लर्निंग को किससे मिलाएंगे, इंटरेस्ट को किससे मिलाएंगे। इसमें एक ही पेयर है जो आपस में मिलता है, वो है लर्निंग और असेसमेंट। जब लर्निंग होगा तभी असेसमेंट होगा, बगैर लर्निंग के असेसमेंट इम्पॉसिबल है। जब कोई सीखेगा तभी तो उसका मूल्यांकन होगा। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है 67, inclusion of children with special need, यानी विशेष आवश्यकता वाले बच्चे को शिक्षण में क्लास में शामिल करना क्या है। यानी विशेष आवश्यकता वाले बच्चे ऐसे होते हैं जो मंद बुद्धि होते हैं, दिव्यांग होते हैं, अंधे होते हैं, अस्थिजन्य निःशक्त होते हैं। ऐसे बच्चे को अगर क्लास में लाया जाए तो उसके जो शिक्षण की पद्धति होगी नॉर्मल बच्चों से थोड़ी अलग होगी, उसके एटीट्यूड में भी चेंज हो जाएगा, content and approach of teaching भी चेंज करना होगा। अगर बच्चे अंधे हैं तो हम उसे ब्रेल लिपि से पढ़ाएंगे, बच्चे जो है मंद बुद्धि है तो उसे आसान भाषा में अलग-अलग तरह से पढ़ाएंगे। यानी जो है स्पेशल नीड वाले बच्चों को इंक्लूड करना एक आवश्यकता को जन्म देता है एटीट्यूड के चेंजिंग, कंटेंट और अप्रोच ऑफ टीचिंग को बदलने में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है with reference to the gifted learners acceleration means, यानी गिफ्टेड लर्नर कहते हैं प्रतिभाशाली बालक को। जो बच्चे नॉर्मल बच्चों से तेज होते हैं, ब्रिलियंट होते हैं, वे गिफ्टेड लर्नर कहलाते हैं। अगर कोई बच्चा क्लास में गिफ्टेड लर्नर है, प्रतिभाशाली है, एसिलरेशन है, तो ऐसे छात्रों को क्या करना चाहिए? प्रमोट करना चाहिए नेक्स्ट हायर ग्रेड में, अर्लियर देन नॉर्मल लर्नर, यानी जो बच्चे उसके साथ पढ़ रहे हैं उसकी तुलना में उसका क्लास जो है आगे बढ़ाना चाहिए। अगर कोई बच्चा दूसरा में पढ़ता है, तेज़ है, तो उसे हम तीसरा के बजाय चौथा में भेज देंगे, यानी यही है प्रमोशन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल है कि four M C Q multiple choice question है, एक दो तीन चार are corrected answered by five, बीस, पचास, पचासी percent students respectively, other things remaining same. यानी क्वेश्चन का जो लेवल बतला रहा है सब सेम है, फिर भी इसमें बेस्ट क्वेश्चन कौन है? ऐसा क्वेश्चन जो अधिकांश बच्चों द्वारा, एवरेज बच्चों द्वारा सही किया गया वह बेस्ट माना जाता है। सही जवाब ऑप्शन तीन। अगला सवाल है सत्तर number, sufficient number of question are set on the same concept in a test, the test is. अगर किसी टेस्ट में प्रचुर मात्रा में सफिशिएंट नंबर में क्वेश्चन ऐड किया जाए वो भी सेम कॉन्सेप्ट के साथ, तो ऐसे टेस्ट को कहते हैं डायग्नोस्टिक टाइप, नैदानात्मक परीक्षण। यानी जो है किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए इस तरह के एग्जाम लिए जाते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है stage of development are important for a teacher, यानी कौन सा स्टेज जो है टीचर के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तीन ऑप्शन है, तीनों को हम देखते हैं। Produce a comfortable environment for teaching and learning process, यानी जो है ऐसे वातावरण बनाना जो शिक्षण में सीखने में सहायक हो, पढ़ने पढ़ाने में हेल्पफुल हो। Know and understand the problem faced by a child, यानी बच्चे जो हैं, बालक जो हैं, कौन-कौन से प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उसे जानना और समझना, ये भी सही है, ये भी सही है। Establish an effective communication with the child, यानी स्टूडेंट के साथ एक प्रभावशाली इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्थापित करना, बनाना, यह भी सही है। कहने का अर्थ यह है कि तीनों ऑप्शन अपनी जगह सही है, एक टीचर को सबको इम्पोर्टेंट मानना होगा। सही जवाब ऑप्शन डी। अगला सवाल है 72, through calculator gives the result of multiplication easily, यानी कैलकुलेटर से जब हम किसी भी अंक को गुना करते हैं तो प्रोडक्ट बहुत जल्द आ जाता है, आसानी से आ जाता है। लेकिन we teach children to calculate manually, लेकिन हम छात्रों को कहते हैं कि तुम कैलकुलेटर का इस्तेमाल मत करो, तुम मैनुअली कैलकुलेट करो। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि बच्चों में थिंकिंग एंड रीजनिंग जो है एबिलिटी डेवलप होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला सवाल है फाइव ई जो टीचिंग लर्निंग मॉडल से संबंधित है। टीचिंग लर्निंग मॉडल में फाइव ई यानी ई से शुरू होने वाले पांच वर्ड को रिप्रेजेंट करता है। उसमें पहला क्या होता है, दूसरा क्या होता है, आइए हम सीक्वेंस देखते हैं। सबसे पहला होता है इंगेजमेंट, दूसरा होता है एक्सप्लोरेशन, तीसरा होता है एक्सप्लेनेशन, चौथा होता है इलाबोरेशन, पांचवा और अंतिम होता है इवाल्यूएशन। यानी जो करेक्ट सीक्वेंस है वो है ऑप्शन सी, सही जवाब ऑप्शन सी। अगला सवाल है 74, the cephalocaudal principle of development, विकास का एक सिद्धांत है जिसे सेफलोकॉडल प्रिंसिपल कहते हैं। Explain how development proceed from, यानी विकास जो है किधर से किधर चलता है। Differentiate to integrated function, head to toe, यानी विकास जो है हेड टू टो चलता है। ये जो है डेवलपमेंट का सेफालोकॉडल प्रिंसिपल कहता है। सही जवाब ऑप्शन बी। अगला सवाल है जेंडर क्या है? जेंडर को क्या साइकोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट कहते हैं, इनिटेट क्वालिटी कहते हैं, सोशल कंस्ट्रक्ट कहते हैं, बायोलॉजिकल एंटिटी कहते हैं। जेंडर जो होता है सोशल कंस्ट्रक्ट होता है। वैसे इसे बायोलॉजिकल एंटिटी भी कहते हैं साइंस के लैंग्वेज में, लेकिन साइकोलॉजी में इसे सोशल कंस्ट्रक्ट कहा जाता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल है 76, in the context of education socialization क्या है? सामाजिकरण का अर्थ क्या होता है? सोशलाइजेशन कहते हैं adapting and adjusting to social environment, यानी किसी भी समाज के जो संस्कार हैं उसे एडेप्ट करना, अपनाना और उस वही के वातावरण में ढल जाना, एडजस्ट कर जाना, यही जो है सोशलाइजेशन कहलाता है। बिहार का व्यक्ति जब दिल्ली जाता है तो स्टार्टिंग में वहाँ का समाज उसको अलग दिखता है, लेकिन धीरे धीरे वे वहीं के समाज में एडेप्ट कर जाता है और इस तरह एडजस्ट हो जाता है कि पता ही नहीं चलता कि ये बिहारी है या दिल्ली का मूल निवासी है। इसे ही कहते हैं सोशलाइजेशन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला सवाल है 77, teaching of geography and history, यानी भूगोल और इतिहास को पढ़ाना, मुर्शिदाबाद हो चाहे कोई और जगह हो, ये मीनिंगफुल, क्विक एंड इंटरेस्टिंग होता है। अगर ये कंडक्ट करे टुगेदर, एक साथ, बाय अप्रोच ऑफ कोरिलेशन, यानी हिस्ट्री की सहायता से हम ज्योग्राफी पढ़ा रहे हो, ज्योग्राफी की सहायता से हिस्ट्री पढ़ा रहे हो, ये कोरिलेशन जो है क्विक इंटरेस्टिंग चैप्टर को आसानी से अंडरस्टैंडेबल बना देता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगर कोई बच्चा है वह जानता है कि चार प्लस दो छः होता है, लेकिन वह चार को छः माइनस दो नहीं पहचानता। यह जो चाइल्ड होता है यह प्री ऑपरेशनल स्टेज में होता है। जैसे ही यह आगे के स्टेज में जाएगा यह समझने लग जाएगा कि चार छः माइनस दो के भी बराबर होता है, चार तीन प्लस एक के भी बराबर होता है। सब कुछ आसानी से समझेगा, लेकिन जब तक प्री ऑपरेशनल स्टेज में है उसे उतना ही समझ में आता है जितना उसे समझाया जाता है। एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की क्षमता ऐसे बच्चों में कम होती है। सही जवाब ऑप्शन बी। अगला सवाल है 79, by the word individual Woodworth has referred to, यानी इंडिविजुअल व्यक्तिगत वर्ड को साइकोलॉजिस्ट वुडवर्थ ने क्या कहा? यह जो होता है इंडिविजुअल मेंटल प्रोसेस भी होता है और फिजिकल बिहेवियर भी, मानसिक शक्ति, दिमागी ताकत और शारीरिक एक्टिविटी इंडिविजुअल में इंक्लूड है। सही जवाब ऑप्शन डी। अगला सवाल है which of these does not imply practical intelligence in the triarchic theory. इसका मतलब होता है कि इनमें कौन सा त्रितंत्रीय सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धिमत्ता का संकेत नहीं देता है, यानी ऐसी बुद्धि जो बहुआयामी हो, अलग-अलग तरह से सोचने की क्षमता हो। पहला ऑप्शन है रीशेपिंग द एनवायरनमेंट, यानी एनवायरनमेंट को फिर से आकार देना, ये जो है ट्रीआर्चिक थ्योरी में आता है। ऐसे बच्चे जो मल्टीपल इंटेलिजेंस रखते हैं वो इस तरह का एक्टिविटी कर सकते हैं। Thinking practically about oneself only, सिर्फ एक और एक चीज को सोचना, ये मल्टीपल इंटेलिजेंस में नहीं आ सकता। जहां ओनली आ जाए ये नहीं, ओनली के बजाय अगर मल्टीपल रहता तो ये सही होता। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। फिर भी हम नेक्स्ट ऑप्शन को देखते हैं ताकि हमें कुछ विस्तार से जानकारी मिले। Choosing an environment in which you can succeed, यानी ऐसे पर्यावरण को चुनना जहां हमें सफलता मिले, ये भी जो है इंटेलिजेंस की पहचान है। अगला है adapting to the environment, environment को अपनाना, ये भी जो है एक बेहतर गुण माना जाता है इंटेलिजेंस का। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है right to education act 2009 has its main objective to ensure each child in India 6 to 14 year receive quality education. The term quality education means, यानी right to education act R T 2009 में कहा गया था कि सभी बच्चे पूरे इंडिया के 6 से 14 वर्ष के जो हैं वो बराबर शिक्षा हासिल करेंगे। बराबर शिक्षा और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का मतलब क्या है, आइए हम देखते हैं ऑप्शन की ओर। Establishment of relation between classroom and environment, यानी ऐसे शिक्षा जो उसके क्लासरूम में दी जाए और उसके एनवायरनमेंट से संबंधित हो, यानी ऐसी शिक्षा जो क्लासरूम में दी जाए और उसका उपयोग अपने वो ज़िंदगी में करे, ऐसी शिक्षा को quality education right to education act 2009 में कहा गया, जो सभी बच्चे 6 से 14 वर्ष की आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए कंपलसरी है। सही जवाब ऑप्शन सी। अगला सवाल है क्वेश्चन या रिफर्स टू, यानी प्रश्नावली क्या होता है? यानी एक ऐसा डिवाइस होता है securing answer to question by using a form which the respondent fill in himself, यानी एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें उत्तर दिया जाता है और उत्तर कौन देगा? उत्तरदाता। उत्तरदाता के अलावा कोई और क्वेश्चन बनाने वाला या कोई और क्वेश्चन चेक करने वाला उस आंसर को फिल नहीं कर सकता है, केवल और केवल उत्तरदाता रिस्पोंडेंट ही इसे फिल करेगा। सही जवाब ऑप्शन ए। अगला सवाल है according to social constructivist theory of Lev Vygotsky which of the following method is appropriate for assessing student, यानी लेव वायोगोत्स्की का जो रूल है कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी, उसके अनुसार वे कहते हैं कि अगर बच्चों का आकलन करना हो, उसके विकास को मापना हो, तो उसे कोई ऐसा काम सौंप दिया जाए कि वे मिलजुल कर अच्छे से अंजाम दे सके। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, कोलाबोरेटिव प्रोजेक्ट। इसे कहते हैं कोलाबोरेटिव प्रोजेक्ट, यानी मिलजुल कर काम करने की क्षमता बच्चों में रचनात्मकता को बढ़ाता है। अगला सवाल है 84, cockroach is not bird starting a lesson on bird which such negative example was discouraged by. सही जवाब हो जाएगा ब्रूनर। अगला सवाल है which one of following characteristics is not related to organisation of co curricular activity in school. सही ऑप्शन है नन कोऑपरेशन, यानी स्कूल में बच्चे जब एक दूसरे को कोऑपरेट नहीं करेंगे तो ये को करिकुलर एक्टिविटी नहीं कहलाएगा। अगला सवाल है 86, सम स्टेटमेंट अबाउट चिल्ड्रेन, बच्चों के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आइए हम सही को सिलेक्ट करते हैं। पहला है कि children are passive recipient of knowledge, इसका मतलब होता है कि बच्चे ज्ञान के निष्क्रिय प्राप्त करता है। ऐसा कभी नहीं हो सकता, बच्चे में भी सक्रियता होती है और 100% होती है। दूसरा ऑप्शन है चिल्ड्रेन आर प्रॉब्लम सॉल्वर, बच्चे क्या प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले होते हैं? बिल्कुल होते हैं। अगला है children are interested in scientific investigation, बच्चे वैज्ञानिक कारणों को जानना चाहते हैं, वैज्ञानिक खोज की प्रवृत्ति रखते हैं। सही जवाब है क्योंकि बच्चे जो होते हैं कोई भी चीज़ का कारण तलाशते हैं, इसे ही कहते हैं साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन।
अगला है children are active explorer of environment, यानी जो है एक्टिव एक्सप्लोरर यानी जो है सजीव जो है प्राप्तकर्ता होते हैं पर्यावरण के, यानी दो तीन चार सही है, एक गलत है। सही जवाब ऑप्शन ए। अगला सवाल है अकॉर्डिंग टू चॉम्स्की, चॉम्स्की के अनुसार एन इन्नेट कैपेसिटी यानी जन्मजात प्रवृत्ति to acquire language in the result of our unique human biological inheritance which is called, यानी बच्चों की जो जन्मजात प्रवृत्ति होती है भाषा सीखने की यूनिक ह्यूमन बायोलॉजिकल इनहेरिटेंस में, यह क्या कहलाता है? इसे जो है लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस कहते हैं। बच्चे की यह प्रवृत्ति लैंग्वेज को ग्रहण करने की क्षमता होती है, जिसे एल वन मदर टंग कहते हैं। बच्चे माँ की गोद से लेकर के परिवार के बीच में ही सीख जाते हैं, विद्यालय आने की इसके लिए आवश्यकता भी नहीं होती। सही जवाब ऑप्शन बी। अगला सवाल है which one of the following best suited for emotional development of children, यानी जो है इमोशनल डेवलपमेंट के लिए बच्चों के इमोशनल डेवलपमेंट के लिए कौन ज़्यादा सूट करता है? डेमोक्रेटिक क्लासरूम एनवायरनमेंट, ऐसा क्लास जिसमें सभी को बोलने का समान अवसर मिले, यह क्लासरूम बेस्ट होता है। सही जवाब ऑप्शन ए। अगला सवाल है in the case of learning law of readiness corresponds to motivation, सही जवाब हो जाएगा मोटिवेशन, यानी सीखने का जो नियम है यह मोटिवेशन पर डिपेंड करता है। अगला सवाल है कि एक स्टूडेंट है modify an essay in the book, book के एसे को मॉडिफाई करता है एंड देन मेमोराइज इट, और उसे याद कर लेता है, यह प्रोसेस क्या कहलाता है? ऐसे प्रोसेस को एसिमिलेशन कहते हैं। बहुत जगह यह प्रोसेस एकोमोडेशन भी कहलाता है, इसलिए दोनों ऑप्शन सही है।